आज हम वेल्णिं का टॉपिक स्टाट करने वाले हैं और क्योंकि जो इंपोर्टन टॉपिक्स उन्दी को कवर करेंगे कुछ टॉपिक्स ऐसे भी हैं जो ज़रूरत नहीं है तो फिर भी मैं कोसिस करूँगा आपको वेल्डिंग की इस चप्टर की डेटेल डेटेल हर चीज़ बतानेगी ठीक है तो सबसे पहले चलिए स्टार्ट करते हैं वेल्डिंग क्या होता है आपके पासामनों डेफिनिशन लिखा रहा है जी यही विदिंग है असली वेल्डिंग की डेफिनिशन क्या है यहाँ पर ज्वाइनिंग ऑफ तू और मोर सिमिलर और दिसिमिलर मैंतल बाइद एप्लिकेशन ऑफ हीट कुछ टर्म से यहाँ पर मैं आपे करूंगा ज्वाइनिंग ऑफ तू एंड मोर सिमिलर और दिसिमिलर मैंतल बाइद एप्लिकेशन ऑफ हीट इस नोन एस वेल्डिंग अच्छा तो अगर आप जेनरल अगर यह तो जो आपको डेफिनिशन देख रहे हो यह हम बात कर रहे हैं जो हम लोग वेल्डिंग पढ़ रहे हैं उसके इसके लिए ठीक है बट यहां पर एक तर्म अगर हम मिटा गये हैं और इसकी जगाप अगर हम यहां पर लिखते हैं तो यह हो गई वेल्डिंग की और सबसे सही डेफिनिशन क्या है जोइनिंग ऑफ टू और मोर सिमिलर और डी सिमिलर मैंटल और नॉन मैंटल बाइद एप्लिकेशन ऑफ हीट इस सबसे दाधा इंप्वाइन पॉइंट है इस नोन अस वेल्डिंग इतना क्लियर है नाउ वि किसी मेटल को हीट करोगे बहुत ज्यादा हीट करोगे उसकी तामपर हीट करोगे तो क्या होगे उसकी मेटलर्जिकल प्रोपरटी इसकी ग्रिंज में चींडे सोने लगते हैं बट वेल्डिंग में हम ऐसा नहीं करते हैं, हम कोई भी उसकी metal की metallurgical property, उसकी strength क्या है, उसकी stiffness हम कूछ भी change नहीं करेंगे, उस सब वही रहेगा, बस हम दो metal को या similar हो, या dissimilar हो, दो हो, दो से ज्यादा हो, उनको जोडने के लिए हम इस process का use करते हैं, उसको बोलते हैं, वेल welding का, ठीक है, तो आपको आसान होगा, स्तिर्फ मैं इस वीडियो में introduction दे रहा हूं, कि मैं अपन इस welding में क्या-क्या cover करने वाले हैं, ठीक है, नौ, welding, welding में यहाँ यहाँ पे, दू तरहीके का welding होता है, इस इंटली, एक होता है, fusion, ठीक है, और इसको अपन नौन प्रेशर नाम से जानते हैं, नौन प्रेशर, ठीक है, और दूसरा होता है, नौन फ्यूजन और प्रेशर वेल्डिंग, नौन फ्यूजन स्लैस, प्रेशर में, ठीक है, तो welding के दो ब्रांच होता है, fusion और नौन प्रेशर वेल्डिंग, नौन फ्यूजन और प्रेशर वेल्डिंग, इतना क्लियर है, नौन, अब fusion के अंदर आओगे, तो आपको fusion के अंदर तीम गिलेंगे, ठीक है, पहला हो गया, gas welding, ठीक है, दूसरा हो गया, arc welding, और तीसरा हो गया, chemical welding, ठीक है, यह तीन हम लेएंगे, तो welding के अंदर दो टाइप होता है, fusion welding, non fusion welding, fusion welding में हमारा आता है, gas welding, arc welding, और chemical welding, ठीक है, non fusion में आता है हमारा, hot और cold process welding, hot और cold process welding, इतना गर्फर्म है, अब अपन और बीट में चलता है, gas welding, gas welding में हमारा आता है, and सबसे पहले, oxygen, acetylene welding, oxygen or acetylene welding, air or acetylene welding, ठीक है, oxygen or hydrogen welding, and atomic ठीक है, THR, 1, 2, 3, 4, चार पॉइंट, oxygen, acetylene welding, air acetylene welding, oxygen, hydrogen welding, atomic welding, तो यह आता है, gas welding में, ठीक है, arc welding में देखते हैं, arc welding में, सबसे पहले क्या आता है, अपना, direct current, strict polarity वाला, welding, direct current, reverse polarity, TIG, congestion inund gas welding, MIG, metal inund gas welding, ठीक है, TIG हो गया, MIG हो गया, then S, submerged arc welding, ठीक है, electric, submerged welding, ठीक है, तो आप यह आता है, किते ठीक हो गया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, छे टाइक का अपना, अपन पढ़ेंगे, arc welding में, इस सबकी बारे में, अपन detail में पढ़ेंगे, ठीक है, chemical welding में आपका, एक ही आता है, जिसका नाम है, thermit welding, thermit, thermit welding, thermit welding, ठीक है, अब आते हैं, अपन hot और cold welding में, cold welding में आपको सिर्फ, दो ही मिलेगा, ठीक है, cold welding में, सिर्फ आपका दो ही आता है, या तो cold प्रेस, या तो cryonic, spelling cryonic, cryonic, ठीक है, cryonic welding, या आपका आता है, cold में, hot में अपना आता है, soldering, braze, braze welding, braze welding, brazing, and the last one is, resistance welding, ठीक है, हमारा hot welding में लिए क्या आता है, soldering, brace welding, brazing, resistance welding, इतना clear हो गया, और, अब लास्ट है, resistance welding में हमारा आता है, चाठ आइक का, एक, दो, तीन, और चाठ आइक का, हमारा resistance welding होता है, है, sport welding, अब, seam welding, projection welding, and percussion welding, percussion welding, ठीक है, तो ये था, overall introduction welding का, अब आब यही, one by one, सब को लेकर, gas welding में होने, ये सब पढ़ेंगे, art welding में ये सब पढ़ेंगे, chemical welding में तो, एक ही है, इसके बारें पढ़ेंगे, तो यह सब टॉपिक हम आपको वेल्डी की सीरीज में बनाने जा रहा हूं वीडियो सीरीज में यह सारे टॉपिक रहेंगे तो फिर से बार बता रहा हूं क्या है when you joining of two or more similar or dissimilar metal या non metal by the application of heat is known as welding ठीक है without a change or interchange the metallurgical property of welding ठीक है Oxygen Acetylene Welding, Air Acetylene Welding, Oxygen Hydrogen Welding, Atomic Welding, Arc Welding में Direct Current, Straight Polarity Welding, Direct Current, Reverse Polarity, Transition Inert Gas Welding, MIG, Metal Inert Gas Welding, Submerged Arc Welding, Electric Submerged Welding, Chemical Welding में Thermit Welding, Hot Welding में हम पढ़ेंगे, Soldering, Brace Welding, Bracing, Resistance Welding, Cold में हम पढ़ेंगे, Cold Press, Cryogenic Welding, Now, Resistance Welding में हम पढ़ेंगे, Spot Welding, Seam Welding, Projection Welding, and Percussion Welding, तो यह सब overall introduction था welding का, ठीक है, तो next lecture में हम स्टार्ट करते हैं, One by One किसी टॉपीक को लेके, ठीक है, So, Thank You, So, Guys, Gas Welding, इस lecture में हम स्टार्ट करने वाले सबसे पहले, Gas Welding को, ठीक है, तो Gas Welding क्या है, सबसे पहले तो हम यह जान करेंगे, और इस lecture में हम generally discuss करने बादे हैं, All About Oxy-Acetylene Welding, ठीक है, तो क्या है Gas Welding? Okay, Heat Optane, Heat Optane To To Milt The Parent Material मतलब इस material को आपको weld करना है, With the help of Heat, आप तो Heat Optane करोगे तो आपका Parent Material Milt होगा, Parent Material Is by Is by Burning of Some Gases ठीक है, तो Gas Welding में कहते हैं, हम कुछ Gases लेते हैं, और उस Gases को जब हम Burn करते हैं, तो उससे हमें एक Flame मिलता है, उस Flame की Health से, जो भी Metal, दो Metal को अगर हमें करते हैं, वह तो क्या हो सकता है, या जो जिस material का हमारा Parent Material है, उस material का वह फिलर और रोड हो सकता है, या उसके आसपास relation वाला, तो उसको फिरम क्या करते हैं, उस दोनों के बीच में उस उस फिलर मेटेकल को जैसे आप उस heat की बीच में लाओगे तो वह पिगलेगा, पिगल कर आकर पुरा मेल्ट होके इसके आसपास भर जाएगा, और ये दोनों हैं, मेटल वेल्ट हो जाएगी, ठीक है, तो यह था, heat obtained to melt the parent material is by burning of some gases, is called gas welding, ठीक है, सबसे पहले हम स्टार्ट क करने वाले हम, oxy-acetylene welding, ठीक है, तो final मैंने ये drawing बनाया, oxy-acetylene welding का, जो आपको drawing दिखिए रहा है, ऐसे ही रहता है, हम दो cylinder यूज़ करते हैं, एक cylinder में हमारा oxygen रहता है, एक cylinder में हमारा acetylene रहता है, इतना ठीक है, जिस cylinder में oxygen होता है, उस cylinder का color हमेशा black या brown color का होगा, ठीक है, और जो cylinder में हम ऐसे clean रखते हैं, उस cylinder color हमेशा red या maroon रहेगा, ये standard color है, exams में पूछ भी देते हैं, याद रखने आपको, oxygen जिसमें रहेगा, मैं black color से बनाया भी हूँ, black color का, acetylene जिसमें होगा, वो red या maroon color का ठीक है, टो से later हो गया इसको जो pipes को, हूँ लोग बोलते है, hvad होल स्वाइप, जिस pipe में oxygen होता है, उस pipe का color होता है, blue और जिस pipe में, हमारा acetylene होता है, जो आप्सीजन और यहां पर मिक्स होता है मिक्स होने के बाद यह से हमारा मिक्सिंग गैसे बाहर आता है तो इसको इनाइट करने के लिए आप मैच स्टिक से इसका हिका सा अप इस पार को तो इसको मैं बोलता हूं वेल्डिंग पूल ठीक है तो यह था ओवर्डिंग और और आज के बास देखूंगा न इसको मैं बोलता हूं वेल्डिंग पूल में लिखहा है कौबर और प्लास्टिक क्यों ऐसा है देखो जो हमारा ऑक्सीजीन से लेठर के हैं उसका प्रेशर है तो प्रेशर को ऑगर आपको किरौ प्लास्टिक पाइप से वह रह घ्ट जा और इस लिए ऑक्सीजन का occup bet अब इसमें इसका रियक्शन रिखते हैं, यह कैसे काम करता है, देरों, C2H2, acetylene react with oxygen to form 2CO plus hydrogen plus heat, ठीक है, this is heat, यादब में, तो जब आप acetylene को oxygen से react करा होगे, तो आपका 2CO plus hydrogen plus heat निकलेगा, ठीक है, ना, 2CO plus hydrogen जब रेक्ट करता है, फिर इसी कहले, यह प्रोसेस ऐसे तीन पार्ट में बटा हुआ है, पहले दोनों rate करेंगा, तो यह बनेगा, फिर यह दोनों rate करेंगे, तो बनेगा 2CO2, okay, sorry, this, 2CO निकला, तो 2CO में oxygen, रेक्ट जब होगा, 2CO2 plus heat, ठीक है, ना, CO2 को hydrogen, plus half amount of O2, gives H2O plus heat, यह इसका equation है, आपको यार बना है, इवें, acidly react with oxygen, it's form 2CO plus H2, and extract heat, मतला भी तो reaction है, exothermic reaction, ठीक है, exothermic reaction है, and then 2CO react with oxygen, it's form 2CO2 plus heat, and when hydrogen react with 1 by 2O2, this hydrogen react with 1 by 2O2, half of oxygen, it's convert water into heat, ठीक है, तो, इस पॉइंट की तेंपरेचर होती है, यह वैसे तो, क्योंकि जब water, oxygen वैसे, जब react करता है, हम देखे हैं, यहां पर water बन रहा है, तो इसकी तेंपरेचर होती है, यह maximum temperature तो बहुत जएगा, 32, 33, 3400 degree Celsius तख होता है, बट उसकी temperature क्या होती है, कम हो जाती है, विकॉज जो water यहां पर बन रहा है, उस water को evaporate करने में, water को evaporate करने में, maximum energy यहां पर loss होती है, और जो final temperature यहां कर निकलता है, ग्राइस वेल्टिंग का लगभर 2500-2000 degree Celsius के आजपास, क्लियर है, वही आप आर्क वेल्टिक करते हो तो 32, 3500-4000 degree Celsius तो वहां पैसा कुछ है नहीं की water molecule को evaporate करना है, जितना energy है, सब आ रहा है, यहां पर जो रिएक्ट कर रहा है, तो कुछ water molecules को evaporate करने के लिए, lots of heat, lots of energy will be lost, due to this, the temperature of this flame will be down, or decreases, about 2000 degree or 2500 degree Celsius के आजपास, ठीक है, तो यहां पर एक चीज़ और देहां दो, देखो, वन molecule of oxygen, वन molecule of oxygen and 1.2 molecule of oxygen, total 2.5, ठीक है, 2.5 molecule, volume of oxygen, तो वन ठीक है, वन यूनित, यूनित की बात कर रहे हैं, बतलब वाल्यूम ले रहे हैं, वन यूनित आफ, वन यूनित वाल्यूम आफ, वन यूनित वाल्यूम आफ, C2H2, इनको burn करने में, total 2.5 unit volume of oxygen लगता है, ठीक है, इस equation तो यह ही समझ में आ रहा हैं, अगर हम यह 1 unit of oxygen, 1 unit of oxygen, 1 by 2 unit of oxygen, total मिलके होता है, 2.5 unit of oxygen, तो क्या हो रहा है, इसका मतलब की 1 और यह है, acetylene 1 unit, तो 1 unit volume of C2H2, acetylene को burn करने में, 2.5 unit volume of oxygen की requirement होती है, ठीक है, therefore अपको यह तुम ठीक है, अपको जाताना है, तो अपको एक थीक तुम और यहाँ पर धियांद्या रखना है, वो तम यह धियांद्यान रखना है, कि सिर्फ, शिर्फ, वन एमांट, वन झूनीट ओफ oxygen ऑ क्यून जो है, इस 2.5 unit volume of oxygen में, सिर्फ सिलिंडर से आपको आता है बागी का जो बचा हुआ 1.5 है वह एट्मोस्टेर से लिता है ठीक है आपको यह दिसकस करते हैं इसके फिलेम के बारे में यह तो हो गया इसके फिलेम के बारे में हम डिसकस करते हैं ठीक है ना फिलेम के बारे में डिसकस करते हैं तो हम जेडरली तीन टैप का फिलेम यहां पर पढ़ने वाले हैं ठीक है सबसे पहले हम पढ़ेंगे न्यूटरल फिलेम न्यूटरल फिलेम न्यूटरल फिलेम ऑक्सिडाइजिंग और कार्बुराइजिंग ये तीन फ्लेम के बारे में हम इस ऐसे लिए टॉटिक में पढ़ेंगे ठीक है सबसे पहले हम न्यूट्रन फ्लेम में डिस्कुस करते हैं तो मैं अगर आपको डाइग्राम बनाव न्यूट्रन फ्लेम का यहमारा नौजल है फिर्ट लेयर फ्लेम ऴुट्रन फ्लेम अफ्टर लेट तो आप यह जो हमारा इनर मोज पार हैं यह वाला जो लेयर हैं इसको यह रेड और ब्राउनी इस कलर्ड़ का होज़़ा है थिक है जो जो फ्लेम नीकलता है वह ऐसे इंटरमेडियेट इनर पार और आउटर बार्ट मे तो रेड कलर या येलो इस कलर कह रहेगा और जो बाँ बाहर वाला जो पाठ है फियूर इस जुटे आ उस प्रियंट इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं इंटरबीडियेट इंटरमीडियेट या इंटर्फेस ऐस ओफ इन और आउटर को इंटर्मीनियट बोला जाया या इनर फेस ओफ स्टेंग इंटर फेस ओफ इनर और आउटर कॉर इंटर फेस ओफ इनर एंड आउटर कॉर तो चो टेंप्रेचर है हमारे नूट्रुल नेनका ये तो मैंने निट्र फ्लें का आपको डाइराम बता दिया इनर पार्थ हमारा रेट और यलो इसकलर का होता है आज़सी इसका मतलब क्या सब्सक्राइब कि अंचेलीन शर्प करेंगे इसमें ऑक्सीजन जो है और जो आसिठीलीन है इनका वथी यह रहना चाहिए ठीक है सब्सक्राइब आपको तो इसका तरीक टेंपरेचर निलता इसे अप्रॉक्सिम इसे थर्टीटू डिशलिस पास 32 degree celsius के आस पास मिलता है बट जो एवरेज टेंपरेचर इसका 2,000 तू 200 degree celsius ऐसा क्यों हुआ ऐसा क्यों हुआ ऐसा क्यों हुआ maximum temperature तो 3200 degree celsius तो यहां पर मिलता है बट यह average जो हमें मिलता है वो 2000 से 2100 degree celsius तो क्यों मिलता है इसका main reason है कि जो acetylene है तो acetylene जब burn होता है तो हमने reaction देगा था acetylene जब burn हो रहा था तो amount maximum water भी काफी amount of water भी वहां निकल रहा था तो उस water को burn करने में बहुत सारा amount of energy वहां loss हो जा रहा था इसलिए T max जो है 32 degree था और average जो है वह हमारा इतना मिला तो इसका मतलब क्या निकल किया था ती average जो है that is two-third of T max ठीक है तो आपको neutral flame का इत्ती जान कर रहे है ने करका neutral flame का ratio 1-1 flame का intermediate temperature हमारा maximum इतना होता है but average जो हमें मिलता है आपको एक तम यह याद करकर रखना है इस neutral flame में एक चीज़ यह यह आपकर रखना है और यह flame में कहला है ठीक है बस इतना ही आपको neutral flame में रहना है अच्छा इस neutral flame का हम use कहा करते है इस flame का use देखिए flame का use और ferrous and non-ferrous metal को join करने में यूज़ करते हैं और ferrous and non-ferrous metal को join करने में लिए आप इस neutral flame का use कर सकते हो दूसरा जो high melting point वाले जो metals होते हैं उनको भी यह easily से join कर देता है ठीक है तीसरा इसका average temperature चाओ था यह तीसरा point है इसका use का average temperature एकना हमाला रहता है आपको इसके आज-पास वाले को भी metal को join कर सकते हैं तो इसका temperature देखो 2000-2100 celsius तक है तो जो भी high melting point material है उसको आप इसरी join कर सकते हो इस neutral flame से एक्सेट अच्छा use हो गया एक limitation नहीं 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 एक्सेट ब्रास यह चीज़ सबके लिए ठीक है कॉपर का अगरा मैंटी पॉइंट देखोगे तो 1082 degree celsius और जिंक का 420 degree celsius देखें तो जब आप ब्रास को जब आप इस flame से हीट करोगे तो पहले क्या है जिंक और कॉपर के मिक्स से ब्रास बनता है ना तो जिंक 420 है तो जिंक क्या होगा इवापूरेट हो जाएगा बचेगा क्या ही यह टेंपरेचर जब 2000 तेंपरेचर लगेगा लगवाद 16-100 degrees Celsius आया यहां पर आएगा तो क्या होगा जिंक पहले ही इवापूरेट हो जाएगा तो जिंक आपका इवापूरेट हो जाएगा तो अपका निक के बाद विल्डिंग के बाद वह ब्रास रहेगा जिवह ब्रास और कॉपअ बनता है जिंक तो यह इवापूर लोट पहले आपको उनकों नाम से ब्सक्राइब है बाग कर रहा है मतलब जादा होगा जादा ऑठ कितना जादा होगा इस वैल्यू 1.152 1.5 तर वैली होगी तिक यह 152 तो 1.5 रहेगा ऑक्सिजन की इमाउट ज्यादा होगा और वेली होगी 1.15 से 1.5 के रेंज में यह 7 नहीं है 1.5 के रेंज में होगा तो यह एक्जाम के पुछा राता है कि उसे रेशियो को पूर है वो क्या है यह आदा पुना है अचा इस से पहले मैंने डिसके ठीश किया था ठीक नंससक्कि ऐसरो कि इनर पार्ट जो का जिसका वह on a lent में जो इनर मोस्ट पार्ट कोर इनर कोर पार्ट जो था उसका लैंज एक्जांबल एन है ठीक है ना जब आप ऑक्सीजिटेशन की यहां की मातरा बढ़ा होगे क्योंकि ऑक्सेडाइजिंग फ्लेम में क्या हो रहा है ऑक्सीजन ज्यादा होने कारण क्या होगा आप्सीजन ज्यादा होने के कारण आगा कार्वराइजिंग फ्लेम यह इतना ही रहेगा ऑक्सीजन ज्यादा होने कारण जो आउडर पार्ट है वो काफी ज्यादा मिलता है ठीक है तो इसका जो लेंथ होता है ऐप्रोक्सिमें अट यह याद वाइन ज्यादा होने फ्लेम फ्लेम फिल से बता रहा हो जो इनर्मोस्ट पार्ट है वो रिड यह यह याव्य स्काफ बूजर का होगा आउटर पार्ट इस ब्लू क्लॉर का तो इस इंटरफेस आफ इनर आउटर और यहां पर यहां पर यहां पर आपको मिलता है ऑक्सिटाइजिंग फिलिम में वह एक्रॉक्सिमेट मिलता आपको 3380 डिगरी सेल्सियस तक जो इसका आपको एवरेज मिलेगा वह मिलेगा ओका 1200 डिगरी से तक आपको 200 डिगरी से तो भ्यांद होगे यहां के यह बहु जादा है इसका यूजे बताया चलिए जल्दि से आपने यूजें पर आथे हैं यूज़ कहां कहां करते हैं इस फ्लेम का यूज़ तारा टेंपरेचर है जाहिए सब्दर है हाइर मेंटिंग कि ब्रास कि और सो भी वेड़ कि अब बोलो इसर क्यों पिछली बार तो ऑक्सिजिन वाटर जन्रेट हो रहा था वह बंग की इससे टेंपरिचर कमी था उसका नुट्रोफेन का तब हो नहीं रहा है यहां क्यों हो रहा है कि ब्रास यहां पर ब्रास मतलब कॉपर और जिंक की लोजिए मिलकर रास बनता है हमने अब पढ़ा औक्सिडाइजिंग फ्लेंग मतलब यहां पे उक्सिजन का इमाउंट ज्यादा है तो वह उक्सिजन जब जिंक से रियक्ट करता है तो जिंक ऑक्साइड बनाता है और जब आपका यह वर्ग पीस है मांदो यह वर्ग पीस ह जो अपर पार्ट है उस पार्ट पे जिंक की लेयर बन जाती है और यह लेयर हीट को रिजिस्ट करती है जिसकारण ब्रास भी आप इसली वेल्ड कर सकते हो ऑक्सिडाइजिंग फ्लेंग से ठीक है तो क्या करना है नौजल में ऑक्सिजन की मात्रा जादा रखना है और ऐसे करने वाले हैं कार्गो राइजिंग फ्लेंग फ्लेंग है इसमें जो इसका जो फ्लेंग का मैं अगर डायराम बनाओ तो कुछ इस तरह की का बनता है यह आपका नौजल हो गया चीक है इसकी जो फ्लेंगी इंटर्मीडियेट पार्ट जो होगा इसका दो और आप लैंट की बात करें यह चोश्य अजाता है और इसका ऍद us इंपरेचर की बात करते हैं इसके सिद्ब काते हैं प्ति एस łaja इन आभी सबसें और अ कि तो क्या हो रहा है यहां पर क्या हो रहा है और यहां पर की मात्रा ज्यादा होगी कार्बॉराइजिंग यहां यहां पर इसका यूजेस है यूज जो है इसे मातेर इसे में होते हैं यह जो लू थीकिनएस जिने तीकनेस कशाएं उनको आपि कार्वराइजिंग फ्लेम से जुईन कर को यूज आप मार्केट में देखने ला गैस जो वेल्डिंग यूस करते हैं जो भी काम करते हैं वह इए वो ऐ कारवाराइजिंग फ्लेम पे ही काम करते हैंग ये वो इस टील के ऑंव ऐस बोब इंडी करते हैं है ठीक है तो इस टील incentiv के पार्ट ये है लों ये संसे टील एसेस का ही जड़ाइन खालते हैं ठीक है क्या दिक्कट जोत है से देखव दिक्क जो टो होगा लेकिन इस बहुत बड़ी मैंने क्या वेख he कर दो कि वेल्डिंग करो वेल्डिंग ज्वाइदि अफ टूर मोर सिमिलर या डिसिमिलर मेटल या नॉन मेटल विद आप फीट विदाओ चेंजिंग दा मैटलर्जिकल प्रोपर्टी उसमें कार्वन की मातरा ऐसे आयरें आयरें को आप जहां गैस वेल्डिंग से नहीं करते एक आयरें में क्याम की मातरा और एपी याथा होती है टीики का अधिकल य्जादा है तो क्या होता है करोगे जोट बनेंगे यह दो मेटल है इनके जो जो वेल्डिंग पॉइंट जो बनेंगे यह ब्रिटल ने सुझाएंगे हमें पता है कि जिस मेटल में जितनों जादा कार्वन की माउंट बड़ेगी वो मटेरियल उतना ब्रिटल ने सुझाएगा तो हलका सब गिरा प्रिवेल्ड क्रेक हो जाएगा इसमें बहुत जादा इसमें बर या 1.2 अमांट ऑ है और डाल ज़एगा कितना बढ़ेगा तू होगा या थी कारवन होगा इतना सफीक सी अंटेकी से लिए आप इस में जॉइन कर सकते हो यह था हमारा ओवरार तीन फ्लेम के बारे में डिसकस कर लिया अब पढ़ने वाले वेल्डिंग में वेल्डिंग टेकनिक सम देखने वाले तो जनरली यहां पर पढ़ते हैं एक होता है हमारा फूर है कən में वालिन टेकनिक्स कि तो है एक होता हमारा कि मैज कि मैं का जान सिसक्राण चै कि स्वेल्डिंग अचे कि मैं फूर हाँ और यहां पर जेखने वाले क्या होता है फूर है विल्दिटिंग तेकनिक्स और क्या होता है हमारा यहां पर वेल्ड करना है और जहां पर वेल्ड हो रहा है यह भी हमारा तीक है इसे यहां पर वेल्ड करना है तो मैं यहां इसे यहां पीछे वेल्ड होता जाएगा यहां पर जिधर आपको वेल्ड करनी है अपनी टॉर्च को वेल्ड के डारेक्शन में ही मूव करना पड़ेगा तो उसे कहते हैं बेट हैं वेल्ड करना होगा इसना में इंगा डॉर्च का कोना ऊठ्यॉणन की तरफ आपनी टॉर्च को मूव करना होगा और इधर देखोगे इधर तो तो वेल्डीं इदर आपको तोर्च को अगला अगला लाइन इत्का हो अच्छा अब धान दू यहां पर क्या करना है आप उधर की वरी टॉर्च लिए तो यहां जब आप करो यहां जो वेल्डिंग फूल बनेगा जो पार्ड हीट होगा यह पार्ट ऐसा बनेगा मृत पार्ट हेट होगा इसपार्ट को हीट होने सा जो जीए यहां का जो क्या है जो मैटल मैट होगा वह क्या होगा इस दिरेक्शन में टॉर्च रख्यों और किदर नॉब करहां त्वर्च संबढ़ लोह दृटिंग पोर्सन यहां पिड़्के अप्प कर रहो तो यहां पर बड़ते जाओगे वेल्ट पूल ऐसे बनता जाएगा और पीछे की और वेल्ट होता जाएगा तो इसका सर्फेस है कि सर्फेस जो है नौन यूनि फॉर्म सर्फेस जन्रेट होता है सब्सक्राइब करते जारहा है और यहां पर यहां कर रहा है जो इस पाध में पीछे ऐसे वेल्ट होता जाएगा तो इस अगरेगा नौनिफॉर्म सर्फेस एक है और यहां पर यह कर रहा है जो बेंट यहां पर ही वेल्ड है उसके वह फिर चला रहा है यहां पर पोस्ट लीटिंग क्यों करते हैं in case of heat treatment, जब हमें कुछ amount of properties add करनी होती है materials में, तब हम ये backhand welding technique का use करते हैं, ठीक है, पहले तो पहला point है, towards non welding portion की तरफ torch को move करना है, towards welding portion की तरफ torch को move करना है, second point क्या हो गया हमारा, that is pre-heating and post-heating, ये हो गया second point, ठीक है, and post-heating, अगला है, non uniform surface create होता है, third point, non uniform slag, slag weld surface के आता है, non uniform slag weld surface पे बनता है, यहाँ पे आपका uniform slag surface create होता है, this is point number three, point number four, point number four देखी, जो हमारा four head welding technique है, single pass में, ठीक है, स्रिफ एक बार ऐसे pass करना है, single pass में, ये plate up to thickness, four mm plate की thickness, एक बार, ये single pass में weld कर सकता है, ठीक है, four mm thickness plate को single pass में weld कर सकता है, और इसका जो four point होगा, single pass में, six mm तक के plate को weld कर सकता है, fifth point क्या है, जो modified technique आया, ये तो हमारा normal ऐसे हम move कर रहे हैं, इसको इधर की और move करें, जो modified technique हो क्या कैसा technique है, इस तरीके तर, पहले हम फोड़ा आगे की और अपने torch move करेंगे, ठीक है, फिर पीछे की और, फिर आगे की और पीछे की और आगे की और पीछे की और आगे की और पीछे की और-पीछे की और-जो prop, ये modern technique style हैं, तो आगर ऐसे टारग today हैं तो आप approximateyu 10, एक सिंगल पास में हैं इंसयं सिंगल पास में सकते और इस इन है इन वेल्टिंपरिंच ps यह था ओवर ओल हमारा वेल्टिंग टीकिनिक ए तों समझ करने वाल है ठीक है न इसी में एक टॐपिक और हम डिसक्स करने वाल है that's called torch torch का क्या एंगल रखना सही रहता है वेल्डिंग के दौरान तर्च की यह जो एंगल है यह एंगल क्या रखो कि आपको अच्छी वेल्डिंग मिले जिस अलफा तो टॉर्च एंगल कुछ पॉपर्टी सब्सक्राइब करती है सबसे पहला थिक्नेस ऑफ प्लेट को थिक्नेस ऑफ प्लेट की है अंनल वेल्फा वेल्य उसपे रखेंट करती है दूसरे मैनल्टिंग पॉइंट ऑफ माटेरल अपके माटेरiयल की लुह अलज लुग एफन न्युक्ति अ कॉइंटてीु है टर्मल इंक्atz सब्सक्राइब जी सब्सक्राइब तो करना होगा यह सब थीक है तो प्लेस आफ वेल्टेंग सबस्पहलें डिसकस करेंगे देखो जो वेल्डिंग टॉर्च एंगल जो अल्फा होता है सुर्वात में एक स्टाटिंग पॉइंट पर जब वेल्डिंग को स्टार्ट करते हैं तो आपको अल्फा की वेल्यू कि नाइंट डिडिगी रखनी होती है क्यों मैं अभी बताऊंगा और अट दे एंड अफ वेल्डिंग जो आपका वेल्डिंग कंप्लीट होने वाला होता है अट दे एंड अफ वेल्डिंग अल्फा की वेल्यू जितना कम हो सके कम से कम उत्रा रखना पड़ता है मतलब 0-25 ड दिटा ठीक है आपको जितना कम हो सके उतना याप को यहां पर बताता हूं तो अभी जो मारी abd किंदिंड होती है हमारी खुलीं की सब्सक्रार्व मैं कि हमारा अंदिंड कैसका की जो है है यहोट और प्रकुलिव गया ईया उत का अपव прид में यॉटि यह कैसे इनके साथ यह रिलेट करता है तो जब आप वेल्टिंग स्टार्ट करते हो तो जाए आप वर्पीस है इस रूम टेंपरेचर पहना यह वर्पीस मतलब 36 तो इसको अगर आप वेल्ट करना चाहते हो तो इसकी रिखने पेंपरेचर करतो ले जाना पड़ेगा तब ही मैटल मेल्ट होगा मैटल में इसकी मेल्टिंग पॉइंट मतलब इसकी मेल्टिंग पॉइंट तक तो आपको ले जाना पड़ेगा तब मैटल मेल्ट होगा तक तो यह वेल्ड होगा तो मैट आपको शुरू में आपको फ्लेम देंसिती ज्यादा देना है फ्लेम देंसिती क በ फ्रिस प्सक्राइब रसल्गोन हो में क्या होगाral इस पॉइंट पे आपका सब्सक्राइनी परकांट की बबनेगा सब्सक्राइब तो जह होता है फिलीं कि अवगर ऐंगा आपका पूंट पर कॉंसेंट्रेटेट ना होगे फिलीं पूरा लगब इस सर्फेस पार्ट को मैटी करने में लोह को पर आता है अब दूसरे में फिर एड़ एंड प्रोसेस हम अपने अलफा को जितना कम हो सके उतना कम करने लगते हैं क्यों कम से जब आप क्या यह मुटन मेटल जब पिखल लिया फिर भी आप इसी पॉइंट पर ऐसे ही आप देता होगे तो मैटल क्या होगा मैट हो कि जाकर यह जिरे रहे तो वह तो हमें चाहिए नहीं सलिए आप जितना इसको नीचे करोगे जितना अपना एंगल को नीचे करोगे तो अपना सर्फेस पे ऐसे फखलेगा ठीक है तो एक अंड प्रोसेस अलफा की वैल्यू हम जितना कम हो सके इंड़सेंस अब 0-25 तक रखते है तो थीखने सॉफ्ट इंसिटी ट्रींट करता है मतलग क्या हुआ अगर अलफा की वैल्यू यहां पर बढ़ाओगे तो यहां अधां बनाओगे यह ज़्यक यह जाधा होगी यहां पर आलफा की वैल्टेंट पॉइंट को एचीव करते हैं थर्मल कंडेक्टिविटी के की वैल्यू यहां पर आलफा की वैल्यू यहां पर जादा रहा हैं को पीको अ और सब्सक्रे वियर्टी का वहीं होताई इस और सब्सक्रेंट करते हैं शुरूमेसे नॉयूविआ। यहां यहां जो यहां देखने वाले वह वर रिम चाइघ जुनैट zar रांडेने दिग्रेश्जरी एपाइडडस at हमसार चरते हैं को जीषन ओं कि दो उडरी चैयां कि अब या और जेंटल को पुरिशन वेटिंग दूसरा होता है वर्टीकल तीसरा होता है अब होरिजॉंटल और चोथा होता है ना ओब एडिगे यह ओडिगे यह ओडिगे फ्लैट जो नॉर्मल पुर्गी आपका और फैंटल आपका कुई ऐसा प्लेट रखा हुआ है थिक यह उसको ऐसे वेल्ड करना है आपके नॉर्मल यह फ्लैट के वेल्ट पॉनिटन इसे गुए यह जो हो एक शी पट रखा होगा है अब हैशी पॉत जाए गदार आ चाप सकता तो उसको गुए और बेंटल इसना है फ्लैट और और जिंटल के वेलडी करना है क्या हो गया ऐसा KNOW dul क्या हाख करना है फ्लैट को वेलड़ करना है थे भार्ड करनाいい है यह जो पुकंशन है आद हर ऐसेड रैभर करना है यह हो गया वर्टिकल वेल्डिंग ना बोर जेंटल वेल्डिंग देखते हैं यहीं क्लिट को आप ऐसे रब दो इसको आप वेल्ड करना है इस सिलिंग यहां परकाट को वेडिन अबना है यह कैसे वेड़ करेगा पार्च लेगा पको ते रहे हैं उपर कि यह वेड़िय देखते हैं और अब इसकाल्ड ओवराइड विद्चेन नौ फ्लक्स के बारे लिए इसके सबस्क्राइब जेनरल जो फ्लक्स क्या है उपसे पहले इस देखते हैं और फ्नक्स की फोर की किया होनी चाहिए तूदि हम देखेगे यहाओं तो फ्लक्स अंपनाहिए जनरली हम भोर्फ नामका भोर्फ collection करते हैं अब करते प्लिक्स जो इलेक्ट्रोड होटा हैна militam थीक है है आलेक्ट्रोड पेडिशाी इसके अपर जब coating है, इसी का हो कहते है, flux. Generally ये ग्वोरेक्स होता है, ठीक है, कुछ प्रोपर्टी, जोने इचा, फ्रक्स की प्रोपर्टी, कुछ बना चाहिए, इताला प्रोपर्टी, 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 प तो ब्लांक को आपका Took मिर्ड करते को, आपका school work piece का मॉल्टन मेटल है लो और गूल मोल्टन मेटल फिगलने लगता है ऐसे को अपर क्या करता है इसको उपर ब्लेंकेट की तरह एक लेयर बनांक रहेरा हिए ताफिक डेंजरा पर आनके वेड्म्सवर क्या रहका है आप चाहोगे कि आपके जो भी कोई भी इसमें गबल्स को बीपीन होल जैसा कोई भी गयस अफेक्ट आपको ना मिला तरवाई आपकी वेल्डिक आप जरू है तो आप चाहोगे कि वेल्डिक पुले तो इसके उपर आपका जो फ्रक्स है ऐस ब्लांगेट की तरह उसको ढख स्वेशन प्रफ मैं ब्त Κांप इस बता क्या varit प्रांब प्रेले। अटीकर प्रेड मोगिंग प्रेंगें स्भाय बार्णप धकिन ऴेक मैं भी तो तो जोल जहांınız प्लेड लेह ॅट ऑच अर भी आज पासए रहा है उसको तरहता है फ्लक्स एप्जोर्ब कर लेता है, उसको मॉल्तिमेटल की और निजन लेता है फोर्थ करेकिस्टिक फ्लक्स क्या हमारा शुट नॉट शुट थे लो देनसिटी देन जो पोटिल की जो भी डेनसिती होगी फ्लक्स की डेनसिती है मैसार कम होना चाहिए आप जो भी मैचिल का वोल्डिग कर रहेगा अदरोगा अंपसान दमद चलागा कि अन्दर चला तो क्या वेल्ट रोला वेल्ट रहा को जाएगा अपका थीक्यां 5th point melting point of flux का melting point है वो metal के melting point से कम होना चाहिए metal के flux का melting point है metal के melting point से कम होना चाहिए ठीक है 6th hand material व्यूद्स का अदिरियल है विसकोसिटी जो है वो लोगे चंदी ये ओवर और फ्रॉक्स की कुछ चरेक्रिस्टिक है We need to deoxide the metal to form slag against a blanket over the metal pool To absorb unwanted gas during the welding Should have low density as compared to a density of wood beads And should have low melting point, as compared to a parent's material Th 알람 Or it should have low viscosity यह जिए प्रफ्स की यह जिए जिए प्रफ्स की और जिंगल जो हम गोर्ष का अच्छा हम अच्छा यूज अलुमुनियम यस निकल एलॉय या आपका करबन निकल एंड करबन क्योंते यह आपका ब्रकिल हुटाइं यह निकल एकलन कीविए यूच्छकी यूच्छ इंड का यह हम फ्रफ्स का रिय Eggले तो कि यह औरेडी रीक्ति हुटी है फ्रफ्स यह खुदी ऑक्सिडाइड़ाइन रहते है तो HA जो प्रकन आगल हम रोखता है तो रूकने के लिए कशले हमस्सकत है यह दो हमदकर म सिलम्क और मिस्सक्राटे करें इस फ्लग स apparently दो ज़ता इस फ्लग हमील ख्रूल जो हरो है तो फिर आप फ़र्श ही कहते रहूद है, तो for welding of nickel alloy and carbon alloy we have no need to use the flux ठीक है? Filler Rod जो अंच फिलर Rod का यूज करते हैं, जनरली क्या है Filler Rod? यह metal है हमारा यह metal है, इस दुनों metal को चब यह work piece section में लिए के work piece अरे यह बर्ग बीसिक है इनको और वेल्ड एक रखना है with the help of flame flame के help करना है तिक है मैंने flame इस पे एक किया इस point को ये point heat हो ठीक है क्या हुआ ये part heat हो रहा है gonna heat होने पाद हम क्या करते हैं इसमें एक filler rod जैसे इसमें लगाते हैं और यहां पे आकर इखटता हो जाता है यह होता है फिलर रॉड जेनरली कुछ पॉइंट्स है या लखना अगर थिकनेस प्लेट की थिकनेस अगर 5 mm से कम है तो आपको नीर की फिलर रॉड का आप यूज मत करो इसको पार्ट को वो आपको प्लेटिक लेगा इन दोनों का आपसे जाके मिलकर ये खोदी रॉड से फिलर जाएंड पिलर जाएंड को इस वर की स्पिंगेस इस लेज बें का एंग चिक है और तो उस प्रोशेस किया बोलता है तो दी कुडिलिग पुडिलिग ऑपरेशन बोलते हैं ठीक है आपको याद रखना है कुडिलिग ऑपरेशन विदाउट फिलर रॉड विदाउट फिलर रॉड अगर किसी दो मेटल कॉंग ज्वाइंट करते हैं उस प्रोसर स्वाइब बोलते हैं फुद्धी ऑपरेशन ठीक है तो पहला अगर आपका थिकनेस वाजय में से कम है तो आपको फिलर मेटल की जोड़त नहीं है अगर आपक तो लॉड्किकनेस में नहीं अफ्लेक कि थे मूर पूसक गरों इस जारों के तब आफ इलिक वीख जिर ओंगे अग्रों इस्ट आख बाइजोड टुुक्ति हो जोड़ पश्या है फिर में जाटें। फिर नहीं डूब दो दिए अग्या है अग्या हम बोपटईस फिलर अट सुंगे है Filler Modeling की Properties क्यों होनी चाहिए ? सबसे पहला Melting Point of Filler Material Should be Same as Parent Material ठीक है ? जो Melting Point है आपकी Filler Rod का वो approximate same होना चाहिए आपका किसका आपके जो Parent Material आपकी उसके पहले हो चीक है ? density of filler material should be same as the parent material density should be same चीक है ? viscosity viscosity also be viscosity of filler material should be same as the parent material and चाउधा Point एक चीज़ और एक करूँ है जो filler material है वो generally कौन सा similar या dissimilar approximate approximate similar filler material material is used चीक है ? तो जो भी आप Parent Material जो भी आप जो भी दो material का वेट कर रहे होगे तो जिस material का होगा या तो उसी material का आप ना filler rod use करो या तो आप approximate property का follow करता होगा आप वो यूज करता होगा अब filler rod पूंकों से material का होता है यह लिगता हूँ low carbon steel low carbon steel low carbon steel or mild steel mild steel यह दो filler material है आप इनका फिलिस कर सकते हैं ठीक है ? odd यह आता है ss steel is steel 3410 steel is steel 210 यह अलग अलग है जितना अधर point बटता जाता है उतना अधर filler material हार होगा आपके जितना hard होगा जाएगा मतलब आपकी welding इतनी कम देव होगा जाएगा soft material यूज करना है यह था approximate similar material तो यह था overall gas welding से related मैंने oxy acetylene में जितने topics से सब कुछ कतन कर दिया तो इस lecture में जो gas welding पहले lecture में मैंने oxy acetylene gas welding आपको बताया इस lecture में आपको जो बागी के 4 हमारे है उनके बारे में हम discuss करेंगे ठीक है जो जैसे कि हमारे बचा हुआ है air acetylene welding, oxygen hydrogen welding and the last is atomic welding gas welding यह 4 gas welding बचा हुआ है इस lecture में cover कर लेंगे क्योंकि हमने ठीक में जानना था वो हमने gas welding क्या है वो हमने oxy acetylene में जा लिए तो अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा प्लीज बैग जाए वीडियो देखिए फिर आप आईए का यहां बहुत चीह आपको नहीं समझना है ठीक है तो air acetylene welding में क्या हुआ क्या मत्तब हुआ हम acetylene का C2H2 का cylinder लेंगे हमारा nozzle होगा यहां पे mixing होगा ठीक है atmosphere से air हमें मिली रहा है acetylene हम ले रहे है मिक्स कर रहा है और उसको unite कर रहे हमें flame चीक है air acetylene welding में हम air का यूज करते है और acetylene का यूज करते है welding process के लिए इसका जो formula बनता है आपका आचा तो air है वह जिन्दर हम atmospheric air ही यूज करते है ऐसा नहीं कि हम air को भी center में pack करके रखना है वह air यूज करो यूज करते है C2H2 जब आपका O2 से rate करता है 2CO plus H2O plus heat मिलेगा 2CO जब oxygen से rate करेगा 2CO2 plus heat मिलेगा और hydrogen react with half of total it gives X2O plus heat तो acetylene जब भी react करता है oxygen से क्या हमें हमेंसा exofermit reaction मिलता है और water को मिलेगा उस water को evaporate करने में बहुत सारी energy loss हो जाती है इसलिए gas building में जो हमारा gas की flame निकलती है वो जादा-जाद 2,000 degree Celsius 2,000 degree Celsius 2,000 degree Celsius के अंदर नहीं रहता है उससे जाता नहीं जाता है concentration हमारी gas ठीक है वैसे तो जेनरली तो धी आद 3,000 दूर के 32,000 300,000 34,000 माक्सिमुम रहता है इस water को खळक करने के चक्कर में काफि इनर्सी लोहस होता है वो फिर नॉर्मल आ जाता है तो air acetylene building में यह जो oxygen है ठीक है यह पहले अपन oxygen acetylene में पढ़ाता उसमें भी उसमें जो oxygen था, क्या कर रहा हम एक unit oxygen हम अपने cylinder से ले रहे थे और बागी का, यह one unit cylinder oxygen हाफ unit यह total unit 2.5 unit of oxygen, तो oxy acetyene वाले में हम one unit oxygen cylinder से ले रहे थे और बागी का one point हम atmosphere से ले रहे थे रेक है, बट यहाँ पे air as a clean idea и हम पूर चाहे हैं अल 2 की और 0 पूरी प्रेंद यहाँ अइसे चीनDasघ टो अ भीनिट के रहा हम ख़ीulle इसका जो पेवरेस्ट नेशर होता है कुछ पॉइस यहां पर लिखते हैं सबसे पहले यह टैक्निक का यूज रहा है इस गर्ली टैक्निक का यूज रहा है मैं फोर लो मैंटिक कोईण को यह जो लो मैंटिक कोईण से कट्रहा है वहान पर इस अबसे आब यह झार आफिक करते हैं जुसरा है इस आफिकल्पल लो इन कॉमाइट मेंट्पल मतलब इक्सपल जिन होगया कि कर दो पहला लेड होगया ठीकए दूसरा पॉइंट है इसका जो एवरिच टेंप्रेचर होता है वो 600 डेडी celsius से 800 डेडी celsius तक नायता है तिसरा air acid liberty का पॉइंट है इसका जो किस principle पे work करता है इस principle पे जो बुलसें burner जो बुलसें burner हमारा होता है जो अपना LPG LPG gas जिससे घर में युज़ करते होना आप ग्यास चालू करते हो तो जो burner से gas निकालता खिर आप इनाइट करते हो लाइटर से से प्रोसेस है तो यह हम बुलसें burner का युज़ करते है इसको इगनाइट करनेगे यह हो गया तो यह था हमारा overall air acidly welding process next हम discuss करेंगे oxygen hydrogen building oxygen hydrogen building oxygen hydrogen gas building oxygen hydrogen gas building इसकी reaction तो आपको जाद था है hydrogen rate with half unit of oxygen to form quarter and heat यह जो heat है यह flame कीए हमारा 800 degree celsius से 1000 degree celsius से मिलता है but maximum 2880 degree celsius आपको maximum मिलता है इस flame का जो flame निकले है उसकी temperature इस water को evaporate करने में lot of energy loss होता है तो आपका जो average flame की temperature मिलती है 800 degree से 1000 degree celsius से तो कहां यूज़ करते है इस suitable for use low matting point material such as zinc, pin, cadmium, lead etc. तो कहां यह? Now very popular heat source for bridging operation bridging operation, soldering, particular soldering, bridging bridging operation के लिए the heat source, the subset based heat source bridging operation के लिए तो example in raising of condenser, heater, evaporator, water mobile यह सब रहे था एक और example लेकर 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 furnace होता है, knock lock knock lock furnace उच्छा example इसले पहले नाने जो क्या बता था that is called air as a clean building air as a clean building वो very popular होता है इसके लिए? soldering के लिए यह चीज लिक ले ना वो जो आप topics पढ़ रहा है इससे पहले topic पढ़ाया था air as a clean building में उसका जो very popular source है इसके लिए? very popular source of heat for soldering process के लिए और यह है oxygen hydrogen very popular heat source for bridging operation चेक है? Now यह है हमारा atomic hydrogen gas welding यह last हमारा gas welding था atomic hydrogen gas welding में हम 2 electrodes का यूज कर रहे है ठीक है? इसका हमारा electrodes है? 2 अलग-अलग electrodes लेते हैं ठीक है? या सेल electrodes कर लो मैंने आलो बनाया असली electrode ले लो ठीक है? इसका अब जब supply दो दोगे और ढूनों supply देने के बाद ऐसे रिंज पर रखना है असली आप इसके अंदर से hydrogen gas pass कर लोगे तो क्या होता है? यहां पर आपका spark भी बनाया बहुत है इस spark से यह atomic hydrogen है यह जो H2 है molecular hydrogen है यह क्या होता है? बिखर कर यहां पर atomic चोटे-चोटे अलग-अलग hydrogen है इस molecular hydrogen यहां पर high amount of current है कारण spark बनता है spark है this molecule hydrogen convert into this atomic hydrogen ठीक है? और यहां पर hydrogen का यह गया layer बनावनता है ताकि कोई atmospheric gases अंगर की और नहा आपाए ठीक है? कोई इस heat की कारण जो heat यहां पर मिलता है उस heat की कारण यहां पर winding pull बनता है और आप इसको build रसक है तो पहले क्या होता है जो molecule है hydrogen का hydrogen का molecule विखर कर H plus H में बदलता है यह जो process है इस हो कहते है endothermium क्योंकि heat ले रहा है molecule यहां पर heat दे रहा है तो endothermium का reaction हो रहा है after that कुछ देर बाद यहां पर क्या होगा? आपका voltage का होगा continuous voltage नहीं है voltage supply करो फोड़ा voltage adjust हो जाता है तो आप voltage जैसे का होगा तो यह hydrogen atomic hydrogen है यह मिलकर क्या बन जाते है साथ साथ आपको heat नहीं रगता है hydrogen बनते है और heat नहीं है तो यह जो 100% hydrogen निकल रहा है इसमें से 70% hydrogen जो है heat के काम आता है बच्चा वो 30% hydrogen है वो ऐसा flux कर रहा है इसके उपर एक layer कर लेका ताकि जो भी unwanted चीज़े है वो अंदर नहीं है atomy hydrogen gas rating और यह हमारा gas rating